नमस्कार दोस्तो हमारे चैनल पर एक बार फिर आपका स्वागत है आज हम आपको दिखाएंगे कि लिस्टर इंजन का आइडियल गेर से टाइमिंग कैसे सेटिंग करते हैं तो चलोग सुरू करते हैं अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नया बाददेंगे तब हम आपको neck set करेंगे देख सकते हैं अप यह देखे फिरी है यहां पे हम आपको इसे खोलके फिर देखाते हैं कि नए अइडिल गल्च से कैसे timing so क्या करना है आप यहां देख सकते हैं पूरा squeomsept रुका पड़ा हुआ है अभी हम भील गुमा के आपको दिखाते हैं यह देखिए भील गुमाने से सारा पोर्शन केमसाप्ट वाला रुका पड़ा हुआ है सारा सिस्टम सब कुछ रुका है कोई आइटम नहीं चला है अचानक इंजन बंद हो गया है चलते चलते तो हम आये हैं देखने तो चलो देखते हैं फिर उसी तरफ हम आपको आगे का यहां पर आइडिल गेर जो पोल्ट लगा होता है यहां पर आप इसे आराम से भूल दिजे 21 कि चावी से कि अ इसे आराम से खोल लीजिए फिर आपको ये आइडिल गे निकाल लेना है बाहर थोड़ा रिंच से ठोक दीजिए निकल आएगा थोड़ा ये करेंक वेट में अटक रहा है अब ही हम आपको अंदर का भी दिखाएंगे थोड़ा निकल जाए वीडियो अगर पसंद आ रहा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा ये हमने निकाल लिया है आप देख सकते हैं इसमें ये भी हम आपको ठीक से दिखाते हैं कहां पे टूटा है कहां पे नहीं ये आप देख सें कितनी जगे ये दात यहां पे टूटे हुए हैं और यहां पे ये टूटे हुए हैं बस इतने ही दात टूटने से इटका टाइमिंग पूरा पोर्शन बिगड़ चुका है तो हम अभी नया गेर मंगवाए हैं अभी हम आपको दिखाते हैं ये देखिए ये ब्रंदावन का ये आइडियल गेर है आप देख सकते हैं नमबर एक क्वाल्टी का ये है और यहां पे देख सकते हैं ये ये आप देख सकते हैं आइडियल गेर है ब्रंदावन का तो हम ये खोल रहे हैं अभी इसको दिखाते हैं ये देख लीजिए ये हम नया ये फिक्स ये ओरिजिनल मॉडल का है इतना वजन टाइप का है आप देख सते हैं इसकी मोटी गरारी है ये ज्यादा दिनों तक चलता है तो हम पहले पुसरोड निकाल देंगे कि केम घुमाने में थोड़ा दिक्कत होती है कि दोनों पुसरोड निकाल दीजिए आप तब ही आप टाइमिंग आइडिल गेर से से शेटिंग कर पाऊगे ये हम दोनों पुसरोड मैंने निकाल दिये हैं ताकि केम साफ्ट हाथों से घुमाने में थोड़ी आराम से घुमे ने तो अटकेगा वहां पे तो हम इधर अंदर आप एक घुमाके देख लिजे कहीं ये गेर टूटा तो नहीं है हाथों से हमारा केमरा इतना ही अंदर जा सकता है तो पूरा केम साफ्ट आप यहां पर चेक कर लिजिए हमारा पूरा गेर सही है ने कभी कभी वहां भी वह भी तूट जाता है यह भी तूट जाता है तो यहां पे ठीक है तो हम आप को अब दुवारा हम आपको DOcu timing यहां प movements करते हैं कैसे level fix करेंगे यह सब हम आपको बताएंगे video छोड़ ना मत तभी हम आपको दिखा पाएंगे कैसे क्या तो यहां पर हम आधा डालके केम को खुमा ड्रहे हें जो केम साफ में लगा होता है यहां पर आप आपको ऐसे लेविन फिक्स करना है जैसे पहले इसको Depending करते हैं तो दोनों का आपको इसी जगे फिक्स रोकना है जहां पर आपका लेवल दोनों वाल टेपर डिले हैं और आपको वील चावी जो रखनी है आपको सीधा नीचे की तरफ रखना है आपको आप देख सकते हैं ये वील चावी का कट जो होता है जो नीचे की और रखना है आपको यहां पर देख सकते हैं पिस्टन हमारा टॉप में जा पूरा हमारा लेवल फिक्स रुका हुआ है तो हम आगे हम आपको गेर नया दूसरा बांधेंगे फिर आपको दिखाते हैं तो हमारा यह आइडिल गेर जो है यह देखिए अभी हम आपको टाइमिंग ऐसे ही सेट करके देखाते हैं ना ही आपको भील खोलना पड़ेगा ना ही आपको केम साप्ट उसको हमने लगा दिया थोड़ा आगे की तरफ उसे गुमा दीजिए ताकि बोल्ट डालने में आइडिल गेर जो बोल्ट होता है वो डालने में थोड़ा आराम से पड़ जाए हाथों से अगर थोड़ा तॉड़ा टाइट है तो हथोड़ी से भी हल्गा चोट लगाके उसे फिक्स कर सकते हो तो हम यहाँ से अब आपको टाइमिंग फिक्स करके दिखाते हैं कहां पर लेवल हमारा जा रहा है तो हम फिर वहीँ पर चक करेंगे आप मैं भील गुमा के रहा हूं कि आपका टाइमिंग ठीक है या गलत है अब याप देखियेगा हमारा टायमिंग पुरा फिक्स मैंने फिक्ट किया है आप ये देखें भील चाबे आपका फिक्स है नीचे की तो हम यह हमारा टाइमिंग फिट बैठ चुका है तो हम इसे इसमें बोल्ट लगा के हम अभी आपको लोड पे इसको चेक करके दिखाते हैं कैसा लोड ले रहा है आटा चक्की पे हमारा यह आइट टाइमिंग आपकी सेट हो चुकी है आप ऐसे ही टाइमिंग बान सकते बीना वील और बीना केमसाफ निकालने तो चलो इसको इन्जन मैंने प्लेट आपकी बन चुकी है अप पुश राट भी लगा दीजिए वह जैसे आपने निकाले थे पुश राट को वह से ही उसी जगह पे फिट कर दीजिए थोड़ा इधर अगर टॉप में पिश्टन है तो आपका पुश राट नहीं लगेगा तो रहा इधर दो लेफ्ट राइट कर सकते हो वील को दूसरा ये हम एर कलीनिल का पुश राट भी लगा दीजिए तो हम आपको घुमा के दिखाएंगे कि हमारा केम साफ्ट चलने लगा है कि नहीं ताकि सब की समझ में आ जाए कि हमारा सिस्टम रुका है क्यों रुका है ये Game tenant कभी चलते चलते ये programming ये ideal gear ये ये a Came sap गल जब टूटेगा मैं आपका केम साफ चलना बंद कर देगा तो आप समझ से लेजिएगा कि हमारा timing में कोई दिक्कत आ गई 같습니다 थोकर भी देख सकते हैं पूस रॉडब अब हमारा फिट हो चुका है इससे एंपलेट बंद करवा के हम आपको लोड पे चेक करके दिखाते हैं कैसा क्या लोड पे कैपसिटी स्की है चलो स्टार्ट करते हैं फिर आपको देखते हैं स्टार्टिंग या धुमा यह आपको सब दिखाएंगे देखिए बुजुर्ग हैं यह भी स्टार्ट कर लेंगे ऐसा इंजन फिटिंग होगा आपका टाइमिंग अगर सही है आपका यह हमारा इंजन देख सकते हैं आप इसकी चाल ढाल चलना कैसा चला है कैसा स्पीड है इसक्या वैसे ही आप इसको फिट कर सकते हो देखिए हमारा एंजिन पुस रोड भी चल ला है सारा कुछ सिस्टम फिट बैट शुका है रही लोड की बात आप लोड भी देख सकते हैं यहाँ पे अगर आपका टाइमिंग फिक्स है तो लोड भी अच्छा लेगा गेहुं देखिए कितना अच्छे से एपिस रहा है आटा यहाँ हमारे हाँ गेहुं पे ज़्यादा लिस्टर इंजिन यूज किया जाते हैं गर वीडियो हमारा अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद